हेलो बच्चों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो बच्चों, मैं आपके लिए आपके गणित का पेपर लेके आ चुका हूँ। कल आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए मैं आपका पेपर लेके आ चुका हूँ। तो जल्दी से सभी क्वेश्चनों को नोट कर लीजिए, सभी क्वेश्चनों को मैं आपके लिए सॉल्व कराने वाला हूँ। तो चलिए बच्चों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको आगे के पेपर भी आपको इसी चैनल पर मिलने वाले हैं। तो देखिए, पहला जो क्वेश्चन है आपको बताना है, समकोण का मापन कितने डिग्री का होता है। तो समकोण का मापन 90 डिग्री का होता है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, समकोण से बड़ा और सरल कोण से छोटा कोण कौन सा होता है। तो देखिए, समकोण से बड़ा, समकोण से बड़ा और सरल कोण से छोटा, उसको क्या कहते हैं हम, अधिक कोण कहते हैं। तो समकोण से तो बड़ा है और अधिक कोण से, सॉरी, सरल कोण से छोटा है, तो उसको हम क्या कहते हैं, अधिक कोण कहते हैं। तो अधिक कोण इसका राइट आंसर हो जाएगा। चांदे की सहायता से आपको इन कोणों के मापने हैं ये और प्रकार बताना है। तो ये देखिए, ये 90 डिग्री का है, तो इसको हम क्या लिख देंगे, ये 90 डिग्री और प्रकार क्या हो जाएगा, समकोण। ऐसे ही ये क्या है, ये 60 डिग्री अब नापेंगे तभी पता चलेगा, और ये 90 से छोटा है तो इसको हम क्या कहते हैं, न्यून कोण कहते हैं। और ये क्या है, 90 से बड़ा है, इसको हम अधिक कोण कहेंगे। तो ये नापेंगे तो आपको ये पता चलेगा। तो आपको ऐसे चांदे से मापना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए चार बॉक्स हैं, जितने बॉक्स होते हैं वो संख्या नीचे आती है, और कितने भरे हैं इसमें, एक भरा है तो एक बट्टे चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। तो जितने बॉक्स होते हैं वो संख्या नीचे आती है, बड़ी संख्या नीचे आती है, और जितने बॉक्स भरे हुए हैं वो संख्या नीचे आती है। तो एक बॉक्स, एक बॉक्स भरा है तो एक ऊपर आ जाएगा, एक बट्टे चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे बताना है संख्या रेखा पर डिब्बे की संख्या बताइए। तो डिब्बा कहाँ पर है, देखिए चार और ये पाँच है, तो एक दो, तो ये कितना हो जाएगा, चार सही, चार सही एक बटे चार सही तीन, दो बटे क्या हो जाएगा, दो बटे पाँच हो जाएगा, चार सही दो बटे पाँच। देखिए कितने बॉक्स हैं ये, एक दो तीन चार, तो चार नीचे आ जाएगा, और कितने पर है ये, तीन पर है, तो चार सही तीन बटे चार इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई संख्या में छोटे क्रम में लिखिए। तो छोटे क्रम में लिखना है तो सबसे पहले बड़ी संख्या लिखेंगे, तो सबसे पहले ये आ जाएगा, ये सबसे पहले ये बड़ा है, तो इसमें देखिए चार सौ पहले ये लिखेंगे, पहले नंबर पर ये आएगा, फिर इसके बाद ये आएगा दूसरे नंबर पर, और फिर इसके बाद तीसरे नंबर पर आएगा हमारा ये, ये तीसरे नंबर पर आएगा, और ये चौथे नंबर पर। इस तरह से आपको लिखना है। तो डिब्बे में चार अंकों की संख्या बताइए, तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या तो नौ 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 हो जाएगी, नौ नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे।
और संख्या ये है तो इसमें सैकड़े का अंक क्या है? तो सैकड़े का अंक पीछे से गिनते हैं तो इकाई का छः है, दहाई का आठ है और सैकड़े का अंक क्या है? सात है। तो सात इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, संख्या में पाँच का स्थानीय मान कितना है? तो पाँच का स्थानीय मान कितना है? हज़ार है। पाँच का स्थानीय मान कितना है? हज़ार है। इसके बाद देखिए बनने वाली सबसे छोटी संख्या बतानी है। तो सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए सबसे छोटा अंक चाहिए, एक ले लेंगे। फिर इससे छोटा क्या है? तीन है तो तीन ले लेंगे। फिर इससे छोटा पाँच है, फिर इससे छोटा क्या है? छः है, फिर आठ है। तो तेरह हज़ार पाँच सौ अड़सठ ये क्या है? इससे सबसे छोटा संख्या, छोटी संख्या बनेगी। इसके बाद देखिए भिन्नों को छायांकित कीजिए। तो छायांकित करना है तो इसमें एक बटे दो है तो एक बटे दो, एक बटे दो का मतलब एक ही हिस्सा इसमें क्या है? दो में से एक हिस्सा छायांकित करना है। इसके बाद दो बटे चार है, इसका मतलब चार में से हमें दो हिस्से छायांकित करने हैं। इसके बाद देखिए एक बटे चार है, इसका मतलब एक ही हिस्सा छायांकित करना है। दो बटे आठ, तो आठ में से हमको दो हिस्से छायांकित करने हैं, तो कोई भी दो अंक, दो हिस्से छायांकित कर सकते हैं। इसके बाद तीन बटे तीन, दो बटे तीन है तो इसका मतलब तीन में से दो हिस्से छायांकित करने हैं। इसके बाद देखिए चार बटे छः है, छः में से चार हिस्से हमको छायांकित करने हैं, तो ऐसे हम कर सकते हैं। तो चार हिस्से ही हमें कित करने हैं छायांकित, यहाँ से यहाँ तक कर देंगे, दो को छोड़ देंगे। इसके बाद आगे क्वेश्चनों की ओर बढ़ते हैं। देखिए इसमें से घटाना है तो पाँच में से चार जाएगा तो एक, चार में से एक जाएगा तो तीन, आठ में से दो जाएंगे तो छः, तो छः सौ इकतीस हो जाएगा। छूटे हुए अंक बताने हैं तो कितना जोड़ें कि आठ आ जाए, तो तीन जोड़ेंगे तो आठ आ जाएगा। और इसमें देखिए तीन और इसमें कितना जोड़ें कि छः आ जाए, तो इसमें दो, तो दो ये पच्चीस, पच्चीस और प्लस कितना हो जाएगा तैंतालीस, पच्चीस प्लस तैंतालीस अड़सठ हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट है देखिए इसमें आपको जोड़ने हैं तो सात पाँच बारह एक दो हासिल लगी एक, चार छः और चार दस और ग्यारह की हासिल लगी एक, आठ और एक नौ, पाँच और तीन आठ, तो ये आठ, आठ हज़ार नौ सौ बारह हो जाएगा। इसको जो घटाइए दस में से दो जाएंगे तो आठ, नौ में से चार जाएंगे तो पाँच, नौ में से पाँच जाएंगे तो चार और पाँच में से तीन जाएंगे तो दो, तो चौबीस अट्ठावन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है देखिए निखिलम से आपको इसको हल करना है। इसमें क्या होता है, संख्या होती है और एक तरफ होता है विचलन। क्या होता है, विचलन होता है। तो विचलन इसमें संख्या बारह है और एक है तेरह, और विचलन बारह में दो का विचलन है और तेरह में तीन का विचलन है, प्लस दो प्लस तीन का विचलन है। तो तिरछा जोड़ लेंगे तो पंद्रह हो जाएगा। इस तरह से आप कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक माला में एक सौ, एक माला में एक सौ आठ मोती हैं तो दो सौ चवालीस मालाओं में कितने मोती होंगे। तो एक माला में एक सौ आठ हैं तो दो सौ चौवालीस माला में कितने हो जाएंगे? एक सौ आठ गुणा दो सौ चौवालीस का गुणा कर लीजिए। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, एक टोकरी में आठ सौ पचहत्तर फूल हैं, तो एक माला में पच्चीस फूल पिरोते हैं, तो इन फूलों से कितनी मालाएं बनती बन जाएंगी? तो एक टोकरी में कितने हैं? आठ सौ पचहत्तर फूल हैं, एक माला में कितने? पच्चीस फूल बन जाते हैं, तो पच्चीस फूल बन जाते हैं तो पच्चीस का भाग लगा दीजिए इसमें। आठ सौ पचहत्तर में पच्चीस चौके पच्चीस तिया पचहत्तर, कितने बचेंगे? पाँच सात पंद्रह बचेंगे, तो एक सौ पचपन ये इसमें भाग देंगे। देखिए इसमें ऐसे भाग देंगे तो इसका आंसर हो जाएगा आठ सौ पचहत्तर पच्चीस का भाग पाँच से काट दीजिए इसे, पाँच एकम पाँच, तीन बचेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, दो बचे पचम पच्चीस, एक सौ पचहत्तर और पाँच, पाँच से इसको काट दीजिए, पाँच तिया पंद्रह, दो बचे पचम पच्चीस, तो पैंतीस मालाएं इसमें बनेंगी, पैंतीस माला इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, आठ और बारह में सबसे छोटा समान गुणज क्या है? तो आठ और बारह में सबसे छोटी कौन सी है? तो आठ और बारह का हमने क्या है, एलसीएम ले लेना है। आठ और बारह का एलसीएम क्या हो जाएगा? आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, क्या आ जाएगा? चौबीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, देखिए पाँच किलोमीटर में कितने मीटर होंगे? तो एक किलोमीटर में कितने होते हैं? एक हज़ार मीटर होते हैं, तो पाँच किलोमीटर में पाँच हज़ार मीटर हो जाएंगे। और ये ढाई किलो में कितने ग्राम होंगे? तो एक किलो में एक हज़ार ग्राम होते हैं और आधा किलो में कितने होते हैं? पाँच सौ ग्राम होते हैं। तो दो किलो में कितने हो जाएंगे? दो हज़ार ग्राम, और आधा किलो ये रहा तो पा ये कितने हो जाएंगे? ढाई हज़ार ग्राम, ढाई हज़ार ग्राम हो जाएंगे पच्चीस सौ ग्राम। पंद्रह सौ ग्राम में कितने होंगे? तो डेढ़ किलो हो जाएगा, एक सही एक बटे दो ग्राम, दो किलो। और चार सही एक बटे दो सेमी में कितने एम एम होंगे? तो एक सेंटीमीटर बराबर दस एम एम होते हैं, तो चार सेंटीमीटर बराबर कितने हो जाएंगे? चालीस चालीस एम एम हो जाएंगे। और आधा एम एम ये रहा तो आधा एम एम बराबर पाँच, तो चालीस और पाँच पैंतालीस एम एम हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सही और गलत बताना है। दो घंटे में बहत्तर सौ सेकंड होते हैं कि नहीं? तो एक घंटे में देखिए, एक घंटे में कितने सेक, एक घंटे में छत, एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं, तो दो घंटे में बहत्तर सौ हो जाएंगे, तो सही हो जाएगा, ये सत्य हो जाएगा। मिनट इकाई को सेकंड में बदलने के लिए साठ से भाग देते हैं, तो मिनट को सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं? साठ का भाग नहीं देते हैं, साठ का गुणा करते हैं, तो ये असत्य हो जाएगा। इसके बाद दो मिनट में दो सौ सेकंड होते हैं, ये गलत हो जाएगा। दो मिनट में एक सौ बीस सेकंड होते हैं। तीन घंटे में तीन सौ मिनट होती हैं, तो एक घंटे में साठ मिनट और तीन घंटे में एक सौ अस्सी मिनट होंगी, तो ये भी गलत हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए स्टोर है ये, इसमें सामग्री बतानी है। तो चावल चार किलो, चा, चावल चार किलोग्राम पचपन रुपए के, तो पचपन किलो के चार, पचपन रुपये किलो से चार किलो है तो टोटल रुपए कितने हो जाएंगे, पचास चौके पाँच चक बीस, दो सौ और ये पाँच, पाँच चक बीस। तो इस तरह से इसका इसमें गुणा कर लेंगे तो सभी के ये पैसे आ जाएंगे, तो सभी को जोड़ देंगे तो कुल खर्चा भी आ जाएगा। तो इससे आप निकाल सकते हैं। इसके बाद देखिए दिए गए ग्रिड में आपको आकृति बतानी है। तो ये पाँच, ये पाँच, ये चार चार, तो ये आयत हो जाएगा क्योंकि आमने सामने की बराबर हैं। ये ए बी सी डी क्या है, आयत है। और देखिए इसमें ये सात, ये सात, ये तीन, ये तीन, तो ये भी क्या है, आयत है। तो दोनों ए बी सी डी का क्षेत्रफल निकालना है। तो ए बी सी डी का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। और दूसरा क्या पूछ रहा है, आयत पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल, तो पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई इक्कीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके बाद क्या दोनों आयत का क्षेत्रफल समान है, गलत, नहीं, समान नहीं है। आयत ए बी सी डी का परिमाप क्या है, तो आयत ए बी सी डी का परिमाप क्या होता है, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई। तो पाँच और चार नौ दूनी, पाँच और चार नौ दूनी अठारह, तो ए बी सी डी का परिमाप अठारह है और सात और तीन दस दूनी बीस और इसका बीस है। तो पी क्यू आर एस का बीस है और इसका अठारह है। तो ए बी सी डी का अठारह और पी क्यू आर एस का बीस है। किस आयत का परिमाप ज़्यादा है, तो पी क्यू आर एस का ज़्यादा है, पी क्यू आर एस इसमें लिख देंगे। इस तरह से आपको करना है। इसके बाद अस्सी लीटर तेल एक ड्रम में दस लीटर चार डिब्बे, पाँच लीटर छः डिब्बे और डिब्बों में तेल भरा जाता है। शेष तेल में दो लीटर के डिब्बे कितने डिब्बे भरे जा सकते हैं? तो अस्सी लीटर तेल के ड्रम में, तो अस्सी अस्सी लीटर का तेल का ड्रम है तो टोटल, तो दस लीटर इस दस लीटर के चार डिब्बे, तो चार डिब्बे हैं तो ये चालीस लीटर हो गया। और पाँच लीटर के छः डिब्बे तो तीस लीटर ये हो गया और छः डिब्बे भरे जाते हैं तो टोटल कितना हो गया, सत्तर लीटर हो गया। कितना बच गया, दस लीटर बच गया। दस लीटर है तो दो दो लीटर के कितने डिब्बे भरे जाएंगे, तो दो का भाग लगा दीजिए, पाँच डिब्बे। कितने डिब्बे भरे जा सकते हैं, पाँच डिब्बे भरे जा सकते हैं। इसके बाद देखिए नीचे गए दिए गए पैटर्न को आगे बढ़ाइए, तो ऐसे ऐसे रोटेट हो रहा है। ये पहले सीधा था, फिर ऐसे क्लॉकवाइज रोटेट हो गया, फिर नीचे गया, फिर यूँ गया, तो अब के ऐसे हो जाएगा, वापस से ऐसा हो जाएगा। तो ये ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपको करना है। इसके बाद इसमें देखिए तीन दूनी छः, इस इन दोनों का गुणा हुआ है, तीन दूनी छः और तीन एकम तीन हो जाएगा, पाँच एकम पाँच, तो इसमें क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा, छः तिया अठारह आ जाएगा, पाँच तिया पंद्रह आ जाएगा, अठारह पंद्रह, और अठारह और पंद्रह का गुणा करेंगे तो ऊपर आ जाएगा जो भी संख्या आएगी। इसके बाद देखिए एक दिन पट, पटेल मार्ग से आधा घंटे से गुजरने वाहन इस प्रकार थे, तो वाहनों की संख्या दे रखी है, तो इससे आप इसको ग्राफ बनाना है, तो इसको ग्राफ को आप बना सकते हैं। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन समाप्त होते हैं। All the best for your exam. Video पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.